आदिम जाति कल्याण विभाग जिला कोंडागांव के अंतर्गत संचालित तीन अलग अलग आवासीय विद्यालयों में टीचिंग एंड ऑफिस वर्क्स के लिए अतिथि शिक्षक और गैर शिक्षकीय पदों पर अस्थायी रूप से नियुक्ति की जा रही है, जहां पर अधिकतम सैलरी आप अर्न कर सकते हैं 24,000 रुपीस पर मंथ। और सबसे अच्छी बात है कि इस भर्ती प्रक्रिया में 12वीं पास अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं। इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन को आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। Job ping में ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इंफॉर्मेशन मिलती है, इनफैक्ट इन रिक्रूटमेंट एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको यहीं इस चैनल पे मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कंसीडर सब्सक्राइबिंग। इस भर्ती प्रक्रिया की आगे की डिटेल्स देखने के लिए हम हैं कोंडागांव जिले के Official website पे। हमेशा की तरह हम यहां पर जाएंगे नोटिस वाले सेक्शन पे और रिक्रूटमेंट टैब को क्लिक करेंगे। उसको क्लिक करते ही हमारे सामने रिक्रूटमेंट का होम पेज ओपन होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रेस रिलीज है, गेस्ट टीचर अतिथि शिक्षक रिक्रूटमेंट, कहाँ पर अलग अलग तीन विद्यालय हैं। एकलव्य आदर्श विद्यालय है, ये रेसिडेंशियल आवासीय विद्यालय है जो आदिवासी विकास विभाग जिला कोंडागांव के अंतर्गत एक सोसाइटी के माध्यम से संचालित किया जा रहा है। यहाँ पर ये वैकेंसी निकली हुई है जहाँ पे स्टार्ट डेट है 23/6/2020 और लास्ट डेट आपकी है 5 जुलाई 2020 की। ये आप जो लिंक देख रहे हैं यहाँ से Official Notification आप डाउनलोड कर सकते हैं और डिटेल्स देख सकते हैं। तो चलिए हम डिटेल्स देखते हैं। <laughs> ऑफिशियल एडवर्टीजमेंट ओपन हो गया है, देखिए क्या क्वालिटी है। बाकी जिला वाले कैम स्कैनर यूज़ करते हैं, एक फ्री सॉफ्टवेयर है, इनके पास एक स्कैनर भी नहीं होता है। एटलीस्ट अगर आपको फ्री सॉफ्टवेयर यूज़ ही करना है तो ऑफिस लेंस यूज़ कर लो, उसमें ब्रांडिंग नहीं होती, लिखा नहीं होता है नीचे कैम स्कैनर का। यहाँ पे तो चलो बाकी लोग तो कर भी रहे हैं PDF format में अपलोड, ये तो पता नहीं क्या किए हैं, कैसा इमेज लिए हैं और सीधे अपलोड कर दिए हैं। ये है सीरियसनेस इनकी। चलिए खैर हमको तो इन्फॉर्मेशन देखनी है तो हम ये प्रेस विज्ञप्ति देख लेते हैं। यहाँ पर हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो है, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि आदिम जाति कल्याण विभाग के अंतर्गत संचालित जो आवासीय स्कूल हैं, तीन अलग अलग स्कूल हैं जिला कोंडागांव में, वहां पर टीचिंग और ऑफिस वर्क के लिए रिक्रूटमेंट की जा रही है। किनकी? गेस्ट लेक्चरर और गैर शिक्षकीय पद के लिए, गेस्ट टीचर और गैर शिक्षकीय पद के लिए अस्थायी रूप से नियुक्ति की जा रही है। सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पे पहली इंफॉर्मेशन हम देख सकते हैं कि आपकी लास्ट डेट है 6 जुलाई 2020 को शाम को 5:30 बजे तक, ऑफिस आवर्स तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। किस ऑफिस में आपको एप्लीकेशन भेजना है, that is कार्यालय सहायक आयुक्त आदिवासी विकास शाखा कोंडागांव में। कैसे भेजना है? रजिस्टर्ड डाक से आवेदन आपको भेजना है। यहाँ पर ये फिर से पुराने स्टोन एज में चले जाते हैं लोग रजिस्टर्ड डाक से। एटलीस्ट ईमेल का ऑप्शन तो रखिए। बहुत गलत चीज़ हो रही है यहाँ पे, ये सिर्फ रजिस्टर्ड डाक बोलते हैं, इसमें बहुत डिले होने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती है। चलिए कोई नहीं, इसके बाद ये भी निश्चित करते हैं कि अगर इसके बाद आपके एप्लीकेशन आएंगे तो ये कुछ भी विचार नहीं करेंगे यहाँ पर, और मेरिट के आधार पे चयन किया जाएगा अभ्यर्थियों का। चलिए, 3 स्कूल की जो बात कर रहे थे वो 3 स्कूल है। ये देखिए, एकलव्य संयुक्त आदर्श विद्यालय गोलवांड, वर्तमान में संचालित, विकासखंड कोंडागांव। दूसरा स्कूल है नवीन एकलव्य आदर्श विद्यालय बेडमा, विकासखंड केसकाल। और तीसरा स्कूल है नवीन एकलव्य आदर्श विद्यालय चिचाड़ी, विकासखंड फरसा गांव, जिला कोंडागांव। तो ये 3 स्कूल के लिए रिक्रूटमेंट है, इसमें अलग अलग पदों के लिए रिक्रूटमेंट होनी है। तो चलिए देखते हैं हमारे पास नंबर ऑफ वैकेंसी कौन कौन सी है। तो सबसे पहले जो टीचिंग स्टाफ है, शिक्षक टीजीटी, इनके लिए जो है उसमें सब्जेक्ट है सबसे पहले कला का। इसमें 2 टीचर की रिक्वायरमेंट है जो दोनों अनुसूचित जनजाति के लिए रिजर्व हैं। अब यहाँ पर क्योंकि शैक्षणिक अर्हताएं जो है ये 3 पदों के लिए एक जैसी है, तो पहले हम 3 पदों की रिक्वायरमेंट देख लेते हैं, फिर आपको शैक्षणिक अर्हता की तरफ बताएंगे। कला के बाद गणित की बात करें तो यहाँ पे 3 पोस्ट है, जिसमें अनुसूचित जनजाति के लिए 1, ओबीसी के लिए 1 और 1 अनरिजर्व है। इसी तरीके से विज्ञान सब्जेक्ट की बात करें तो 3 पद हैं टोटल यहाँ पे, फिर से अनुसूचित जनजाति 1, अन्य पिछड़ा वर्ग 1 और अनारक्षित 1। अब इनकी शैक्षणिक अर्हताएं क्या होनी चाहिए, तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम 50% अंक के साथ संबंधित विषय में स्नातक उत्तीर्ण, ग्रेजुएट होना चाहिए, मिनिमम 50% मार्क्स, और साथ में आपको बीएड भी होना चाहिए। यहाँ पे आपको जो पैसे मिलेंगे, सैलरी मिलेगी, वो रहेगी 200 रुपये पर पीरियड, और एक दिन में आप मैक्सिमम 4 पीरियड्स अटेंड कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो इस तरीके से एक दिन का 800 बनेगा, तो आप मैक्सिमम 24,000 रुपये तक मंथ में अर्न कर सकते हैं इन 3 पदों पे अगर आपकी रिक्रूटमेंट होती है तब। चौथा जो पद है वो है संगीत शिक्षक का, सिर्फ एक पद की रिक्वायरमेंट है, ये अनारक्षित के लिए रखा गया है। और यहाँ पर आपको जो रिक्वायरमेंट चाहिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, वो है मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50% मार्क्स के साथ में संगीत विषय में ग्रेजुएशन, साथ में तबला, ढोलक, हारमोनियम का भी आपको नॉलेज होना चाहिए। यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी 150 रुपीज़ पर पीरियड, मैक्सिमम 4 पीरियड आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, 600 रुपीज़ आपको एक दिन में मैक्सिमम मिल सकता है, और उसके हिसाब से देखें तो 18,000 रुपीज़ आप एक मंथ के अंदर अर्न कर सकते हैं। ये मैक्सिमम अमाउंट मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको नंबर ऑफ पीरियड्स कम मिलेंगे किसी दिन तो आपका टोटल जो सम है वो कम हो जाएगा। अगले पोस्ट की बात करते हैं, पांचवा पोस्ट है शिक्षक शारीरिक शिक्षा के लिए। तो यहाँ पर भी सिर्फ एक ही पोस्ट है, ये भी अनारक्षित पद के लिए है। यहाँ पर भी 50% मार्क्स होने चाहिए आपका ग्रेजुएशन संबंधित विषय में, और आपको बीपीएड उत्तीर्ण होना चाहिए। यहाँ पर भी आपकी सैलरी सेम है संगीत शिक्षक के जैसे 150 rupees per period, maximum of 4 periods आप एक दिन में ले सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं नॉन टीचिंग स्टाफ जो कि ऑफिस वर्क के लिए रिक्रूट किया जा रहा है या फिर अदर वर्क के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहली पोस्ट है स्टाफ नर्स की, जहाँ पे स्टाफ नर्स की, जहाँ पे 3 पद है, जिसमें से एक अनारक्षित, एक अनुसूचित जनजाति और एक OBC के लिए रिजर्व है। यहाँ पर आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो है BSc nursing का 4 वर्षीय डिग्री एवं छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिलिंग में पंजीयन होना चाहिए और साथ में 2 साल का एक्सपीरियंस भी आपको होना चाहिए। तो ये 3 रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे 4 ईयर का आपका नर्सिंग का कोर्स होना चाहिए BSc का, साथ में आपका छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिलिंग में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और आपका 2 साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। आपको पर डे 500 रुपीज़ ये देंगे, इसके हिसाब से आप यहाँ पर 15,000 पर मंथ अर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कंप्यूटर ऑपरेटर का पोस्ट है। ये 3 पद यहाँ पे है यहाँ इसके लिए, इसमें एक अनारक्षित का है, एक अनुसूचित जनजाति के लिए और एक OBC के लिए रिजर्व है। तो यहाँ पर आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है कि मान्यता प्राप्त संस्थान से आपको DCA, PGDCA में मिनिमम 50% मार्क के साथ आपको पास होना पड़ेगा और साथ में आपको ऑफिस वर्क का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें जो आपको सैलरी मिलेगी वो आपको स्किल्ड लेबर की मिलेगी और कलेक्टेड रेट जो रहता है उसके हिसाब से डेली वेजेस के रूप में आपको सैलरी मिलेगी। उसी तरीके से 8वें पोस्ट की बात करें तो ये है प्रयोगशाला परिचालक का, यहाँ पर भी सिर्फ एक पोस्ट है और वो भी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। तो यहाँ पर आपको विज्ञान संकाय से मतलब साइंस बैकग्राउंड से 12th पास होना चाहिए, साथ में 50% कम से कम आपके मार्क होने चाहिए जो कि ज़रूरी है। 12वीं कक्षा में आपका विषय बायोलॉजी, फिजिक्स अनिवार्य है अगर आप प्रयोगशाला परिचालक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। यहाँ पर आपको सैलरी मिलेगी वो सेमी स्किल्ड वर्कर के रूप में मिलेगी, कलेक्टेड रेट जो डेली वेजेस का रहता है उसके हिसाब से आपको दिया जाएगा। अगर मैं आगे बढ़ूं इस PDF में तो आपको ये टुकड़ा दिखेगा जो कि पेज नंबर 2 के रूप में दिया हुआ है, जो कि आधा अधूरा सा लग रहा है, अचानक से रैंडम सा लग रहा है। तो ये एप्लीकेशन का एक पार्ट है जो आवेदन पत्र आपको भर के भेजना है, उसका लास्ट पेज है यहाँ पर। ये इन्होंने डॉक्यूमेंट भी मिसमैच किया हुआ है, अरेंजमेंट इसका गलत किया गया है, बहुत ही केयरलेस तरीके से रिक्रूटमेंट पोस्ट की है इन्होंने। ये देखिए आवेदन पत्र है, इसको हम बाद में देखेंगे, पहले हम जो नियम एवं शर्त हैं इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई उसको देख लेते हैं। ये नियम एवं शर्त का पेज है जो कि मिसमैच होकर के ऊपर नीचे हो गया है। यहाँ पर आपका एक ज़रूरी रिक्वायरमेंट है कि आपका जो रोजगार पंजीयन है वो आपका होना चाहिए, करंटली एक्टिव होना चाहिए, इसके बिना आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आपको अगर टीचिंग पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आपके पास MEd या BEd की क्वालिफिकेशन है तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। स्टाफ नर्स के लिए आपको मिनिमम ऑफ 3 इयर्स का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है यहाँ पर। उसके बाद अगर आप एक से अधिक पदों के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो सभी के लिए अलग अलग आपको आवेदन करना पड़ेगा और आवेदन में आपको संस्था का नाम, मतलब जो 3 स्कूल है उसमें से किस स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं और साथ में पद का नाम उल्लेखित करना ज़रूरी है। अगर नहीं करेंगे तो ये इसको अप्लाई आपका एक्सेप्ट नहीं करेंगे। साथ में आपको अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको उस इंस्टीट्यूट में ही रहना होगा, रहकर, क्योंकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ये है वो आवासीय है, यहाँ पे रेसिडेंशियल स्कूल है ये, तो आपको भी वहीं रहना पड़ेगा और आपको अपने खाने और सोने की व्यवस्था खुद ही करनी पड़ेगी। मतलब आपको जो सैलरी मिल रही है उसमें से ही आपको ये अरेंजमेंट आपका खुद का करना पड़ेगा। आपको इससे जुड़ी हुई अन्य जानकारी जो है कोंडागांव जिले के Official website पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में आप इस PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही निम्न क्वालिटी का इन्होंने डाल के रखा हुआ है, बिल्कुल भी एफर्ट नहीं लगाया है। ये बहुत डिसअपॉइंटिंग है देख करके ऐसा ये करते हैं जो। चलिए अब मैं आपको आवेदन का प्रारूप दिखा देता हूँ कि कैसा आवेदन है जो आपको भरकर भेजना है। तो ये आवेदन का पहला पेज है। यहाँ पे देखिए बहुत बेसिक सी जानकारियाँ हैं, आपको इस पते पर इसको भेजना है आवेदन को अपने। तो ये आवेदन आप भर लीजिएगा। ये आवेदन का अगला पन्ना है, ये इसके ऊपर में लगा हुआ है, तो ये इसका अगला पन्ना है। यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और बाकी सारी सिंपल जानकारी भरनी है, एक्सपीरियंस का ये यहाँ पे भरना है और जो आप सर्टिफिकेट्स लगा रहे हैं उसको यहाँ पे मेंशन करना है। डिक्लेरेशन में आपको डेट और प्लेस डाल के यहाँ पे अपना साइन करना है, अपना एड्रेस डालना है। तो इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई सवाल है, तो आप हमसे हमारे सेक्शन या फिर हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू पूछ सकते हैं। Thank you for watching. Hope to see you in our next video. Till then, take care guys.